हेलो फ्यूचर ओफिसर्स वेल्कम टू चंडिका डिफेंस अकेडमी विए तो यही सब आपको बताने के लिए आज हम आपके सामने हैं तो लेड़ स्टार्ट अब जैसा आप देख पा रहे हो यहाँ पे आजड़ेस कैड़ेट्स 2020 में जो हमारा एकुरेटली जो लास कट आफ था जो हमारा रिटन एग्जामिनेशन होता है उसमें था बटा 355 तो 355 आउट आफ 900 मार्क्स जिन कैड़ेट्स ने स्कोर किये उन्होंने अपना रिटन एग्जामिनेशन क्रैक किया और इसमें कंडिशन याद रखेगा with at least 25% मा दोनों के मार्क्स जोडते हैं उसमें 1800 में से जो लास कैंडिडेट रिकमेंड हुआ था वेटा सेलेक्शन के लिए ओफिसर के लिए वो मार्क्स दे 723 तो यह हमारी कट आफ थी for the year 2020 NDA एग्जाम लेट असमें जो हमारा 900 मार्क्स का रिटन एग्जामिनेशन था उसमें कट of marks जो थे that was 346 if you remember और again same condition थी कि 25% marks हर एक subject में थे यह जो percentage है यह उपर उट जाएगी अगर candidates ज्यादा स्कोर करेंगे तो और अगर candidates कम स्कोर करेंगे तो यह 25% जिए 20% भी हो सकती है candidates और last जो recommend हुआ था basically last candidate merit order में out of 1800 marks वो marks थे 709 तो यह भी आपको clear हो गया कि 2019 का cut-off क्या था आगे बढ़ते हैं अब 2019 का जो हमारा वो second examination की बात हुई थी हमारा first examination है तो उसमें जो cut-off था वो था 342 marks again same with at least 25% marks in each subject and the last recommended candidate out of the total 1800 final selection जो थी 704 marks की तो यह भी सब को clear हो गया बहुत बढ़िया next then 2018 जो second examination हुआ था NDA का उसमें हमारी जो cut-off थी selection की that was of 325 marks out of 900 marks again the same condition 25% marks हर subject में जरूरी है और जो final selection हुई थी out of 1800 marks उसमें last candidate के marks थे candidate you can see it out that is 688 तो 2018 का second examination का भी cut-off आप सबके अब दिमाग में बैठ चुका है so let us move forward then 2018 का जो हमारा first examination था NDA का उसमें cut-off marks थे आप देख पा रहे हैं that is 338 तो 900 में से जिस candidate ने 338 acquire किये that means उसने वो return test clear किया with again same condition 25% marks in each subject और final जो merit बनी 1800 marks की उसमें कितने marks थे last candidate के जो finally select हुआ 705 तो यह भी clear हो गया सब को 2018 का जो first NDA exam था उसका cut-off क्या था आगे चलते हैं अब 2017 का जो second NDA exam था उसमें हमारा जो cut-off था आप देख सकते हैं कितना कम था 258 marks that means आप अगर एक चीज़ observe कर रहे हैं merit हर साल उपर उठ रही है हमें और मेहनत बढ़ानी है selection के लिए और अगेन condition वही थी minimum 25% marks in each subject और जो 1800 में से last candidate जो recommend हुआ था उसके marks थे 624 तो यह भी हमें cut-off clear हो गया बहुत ही बढ़िया और एक लास्ट और देखते हैं 2017 के first exam का cut-off तो it was 342 because अब देखो यह marks उपर उठ जाएंगे अगर थोड़ा tough होगा तो बिसलिए examination समझ रहे हो भी marks अगर tough हो गए तो यहां पे minimum percentage वाला जो है as it is वो lift कर देंगे विटा easy paper होने पर 25 की या 30% भी हो सकता है और अगर easy exam होगा तो यही as it is जो है cut-off increase हो जाए गए 30 पे भी जा सकता है तो यहां पर last cut-off marks क्या दे 342 for the first written test और second में final जो selection हुई थी candidate की उसके marks थे lastly 708 isn't it तो यह हमारा total 2017 से 2020 का total cut-off आपके साथ हमने आज share किया जिसमें हमने first written examination के भी marks आपके साथ शेयर किये minimum कितने marks आपको चीए तागे आब marks हैं उसका भी cut-off हमने आपके साथ शेयर किया अब सबसे important चीज future officers अगर आप देश में सबसे बहतरीन coaching चाते हैं written examination की और SSB interview की तो हमारे दिये गए numbers पे foreign संपक करें और अपना जो सपना है उसको achieve करें best of luck for your nda 2021 exam thank you